हेलो डियर स्टूडेंट्स, 2014 के एग्जाम में आपसे टोटल 4 से 5 क्वेश्चन पूछे गए थे पाइपलाइनिंग के कॉन्सेप्ट में से। ये एक्चुअली 14 में 3 सेट आए थे और ये सेट 1 का क्वेश्चन है। तो पहले स्टेटमेंट देखते हैं। Consider two processors P1 and P2 executing the same instruction set. Assuming that under identical conditions for same input, a program running on P2 takes 25% less time. यानी कि एक सेम प्रोग्राम को प्रोसेसर P2 25% लेस टाइम ले रहा है। अगर यहाँ पे मान लो टाइम लग रहा है x टाइम यूनिट्स, तो यहाँ पे 25% लेस यानी कि 0.75 ऑफ x इतना टाइम लगेगा। ओके, और आगे आपको गिवन है but incurs 20% more CPI। CPI यानी कि क्लॉक्स पर इंस्ट्रक्शन। तो अगर P1 को CPI लग रहा है C, तो इससे 20% मोर यानी कि 1.2 C। C का 20% हो गया 0.2 और 20% मोर यानी कि C plus 0.2 C which is 1.2 C। Okay, next आपको गिवन है if clock frequency of P1 is 1 gigahertz, इसकी P1 की क्लॉक फ्रीक्वेंसी है 1 gigahertz, then the clock frequency of P2 in gigahertz is. Okay, तो ये तीन चीजें आपको गिवन है। इसे टाइम लग रहा है x, इसे उससे 25% कम लग रहा है। इसे अगर C CPI लग रही है तो इसकी CPI उससे 20% ज़्यादा है यानी कि 1.2, और इसकी क्लॉक फ्रीक्वेंसी है 1 गीगाहर्ट्ज। हमने ढूंढनी है इसकी क्लॉक फ्रीक्वेंसी। तो सबसे पहले तो आप एज्यूम कर लो कि आपके प्रोग्राम में नंबर ऑफ लाइंस कितनी है, बिकॉज CPI की बात की है, CPI means clocks per instruction। तो आप total number of instructions define कर लो, यानी कि से हमें टोटल इंस्ट्रक्शंस चाहिए आई, मींस प्रोग्राम में आई नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शंस है। CPI है C, यानी कि एक इंस्ट्रक्शन को C क्लॉक्स लग रही है, क्लॉक्स पर इंस्ट्रक्शन। तो आई इंस्ट्रक्शंस को कितनी क्लॉक लगे, क्लॉक्स लगेंगी? आई सी। आई सी इसका कोई यूनिट नहीं होगा बिकॉज ये गिनती है, नंबर ऑफ क्लॉक्स। ओके, तो P1 प्रोसेसर को इतनी क्लॉक्स लगी, P2 प्रोसेसर को कितनी क्लॉक्स लगेगी? ये एक इंस्ट्रक्शन के लिए 1.2 टाइम्स C क्लॉक्स यूज कर रहा है, तो आई इंस्ट्रक्शंस के, के लिए कितना करेगा? 1.2 IC। ओके, ये भी एक नंबर है, इसकी कोई यूनिट्स नहीं होंगे।
अब इसके बाद आप नोट करो कि अगर क्लॉक्स इतनी लग रही हैं तो टाइम कितना लगेगा। एक क्लॉक के लिए हमें ढूंढना पड़ेगा कि टाइम पीरियड क्या है, उसे हम आईसी से मल्टीप्लाई करके total time taken by program find out कर लेंगे। तो 1 गीगाहर्ट्ज, 1 जी एच जेड, इसका मतलब है 1 giga times 1 into ten raise to the power 9 times per second. Giga means 10 raise to the power 9, hertz means number of times per second. तो 1 गीगाहर्ट्ज का मतलब हुआ 10 raise to the power 9 clocks are generated per second. Okay, और 1 giga clocks are generated per second. तो एक क्लॉक को कितना टाइम लगेगा? 1 clock 1 upon 10 raise to the power 9 second, which is 1 nanosecond. So 1 clock takes 1 nanosecond, or 1 clock signal is generated after every nanosecond. Okay, तो एक क्लॉक को एक नैनोसेकंड चाहिए। आई सी क्लॉक्स को कितने नैनोसेकंड चाहिए होंगे? आई सी नैनोसेकंड्स। ओके, अब ध्यान दो, ये नंबर ऑफ क्लॉक्स है, ये टाइम टेकन है, यानी कि प्रोग्राम को टोटल इतनी क्लॉक्स चाहिए और इतना टाइम चाहिए। तो जो एक्स हमने अज्यूम किया था total time taken by the program, वो हमने कैलकुलेट कर लिया आई सी नैनोसेकंड्स। ओके, यहां पे भी एक्स की वैल्यू डाल दो। उन्होंने कहा है कि पी टू 25% कम टाइम ले रहा है, अगर इसे आई सी नैनोसेकंड्स लग रहे हैं तो उसे 0.75 आई सी नैनोसेकंड्स लगेंगे। ओके, तो अब हमें पता है कि टोटल टाइम कितना लग रहा है पी टू प्रोसेसर पे, एक प्रोग्राम को टोटल टाइम इतना लग रहा है, टोटल क्लॉक्स इतनी लग रही हैं। थोड़ा सा आप ध्यान दो और समझो कि टोटल क्लॉक्स इतनी लग रही हैं, टोटल टाइम इतना लग रहा है। क्या मैं इसे ऐसे कह सकता हूं कि इतनी क्लॉक्स इतने टाइम में जनरेट हो रही हैं? बिकॉज ये एक ही प्रोग्राम की बात हो रही है ना, उसी प्रोग्राम को इतना टाइम लग रहा है, इतनी क्लॉक्स लग रही हैं। तो इसे हम इस तरह से भी समझ सकते हैं कि 1.2 आईसी क्लॉक्स, ये नंबर है, गिनती है, इसका कोई यूनिट नहीं है। 1.2 IC clocks take 0.75 IC nanoseconds.
अब आपने ढूंढनी है फ्रीक्वेंसी इस प्रोसेसर की, यानी कि फ्रीक्वेंसी का मतलब ये होता है कि एक सेकंड में कितनी बारी क्लॉक जनरेट हो रही है या क्लॉक कितनी बारी टिक कर रही है इन वन सेकंड। यहां पे आपको पता है कि इतने नैनो सेकंड्स में क्लॉक कितनी बारी टिक कर रही है, तो आप अगर यहां पे एक सेकंड लाने की कोशिश करो तो आपका पर्पस सॉल्व हो जाएगा। ओके, तो आप क्या करो, इस पॉइंट सेवन फाइव को इस साइड ले आओ, यानी कि dividing both sides by point seven five I C. So one point two I C clocks divided by point seven five I C, ठीक है, यानी कि नैनो सेकंड तो इस साइड ऐसे ही रहा, वन नैनो सेकंड या पॉइंट सेवन फाइव नीचे आके डिवाइड में चला गया, तो IC and IC gets cancelled. One point two divided by point seven five, ये होगा आई गेस डेढ़, डेढ़ के आसपास, आसपास कुछ होगा। One point two divided by point seven five, one point six, डेढ़ नहीं है, वन पॉइंट सिक्स है। तो वन पॉइंट सिक्स क्लॉक्स ले रही हैं एक नैनो सेकंड। अब यहां से आप पता करो कि एक सेकंड में कितनी क्लॉक्स जनरेट हो रही हैं, तो आपको फ्रीक्वेंसी पता चल जाएगी। एक नैनो सेकंड को एक सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए आप इस एन को इस साइड ले जाओ। नैनो का मतलब क्या है, ten raise to the power minus nine, यानी कि ten raise to the power minus nine second, यही है नैनो सेकंड। मैंने एन को रिप्लेस कर दिया by ten raise to the power minus nine से। इसे जब आप इस साइड लेके आओगे तो माइनस नाइन हो जाएगा प्लस नाइन, यानी कि one point six into ten raise to the power plus nine clocks are generated every one second. आपको पता चल गया एक सेकंड में कितनी क्लॉक्स जनरेट हो रही हैं, कितनी, one point six into ten raise to the power nine clocks. Okay, ten raise to the power nine को आप लिख सकते हो one giga, because ten raise to the power nine is G. Okay, So 1.6 G clocks are generated every second. अब इसे फ्रीक्वेंसी में कन्वर्ट करने के लिए आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, यही आपकी फ्रीक्वेंसी है। बिकॉज फ्रीक्वेंसी का मतलब ही है एक सेकंड में कितनी बारी टिक होना। हर्ट्ज, एक्चुअली हर्ट्ज का मतलब है टाइम्स पर सेकंड। तो आप इसे सिंपली कह सकते हो 1.6 गीगा हर्ट्ज, because hertz is times पर सेकंड, और यहाँ पे आपने एक सेकंड का ही निकाल रखा है, यानी कि एक सेकंड में कितनी क्लॉक टिक हो रही है। So this is your answer 1.6 गीगा हर्ट्ज। इसकी फ्रीक्वेंसी है 1 गीगा हर्ट्ज, इसकी है 1.6 गीगा हर्ट्ज, यानी कि ये प्रोसेसर फास्टर है, ये प्रोसेसर इससे अच्छा है। और वैसे भी पता चल ही रहा है क्योंकि उसे टाइम कम लग रहा है, उसे 25% कम टाइम लग रहा है, तो ऑब्वियसली क्लॉक फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होगी। Okay, so your answer is 1.6 GHz.